हेलो फ्रेंद्स वेल्कम टू माई चैनल सी टूई कॉंपिटिशन टूटिशन आज का कॉंटेस्ट से लर्ट है वाइड लाइफ वीक सेलिब्रेशन कॉंटेस्ट के साइट से इसी मौके पर बहुत सारे कॉंटेस्ट भी यहां पर और्गनाइज किया जा रहा है के लाग वाइज के साइट से यहां पर फोतोग्राफिक कॉंपिटिशन ट्रैवर लॉक राइटिंग कॉंटिस्ट शौ्ट फीलम कॉंटिस्टcolored कॉंपिकशन और पोस्त डिजाइन कॉंट्स टोंटाइज Kakicket रहां तो यहां पर लोग इसके बार पूरींद 찍 λέel कर सकते हैं हघर पुषाई का टिग्री के बारे में देखेंगे तो वीडियो सटार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल में नए है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते है और बेल अकल को भी प्रेस कर सकते हैं हम depending ऑफ एडूकेशन से निंहीं बनाते रहते हैं घ्याइजा करें तो यह कॉंटेस्ट जो है वो उपर है सभी इंडियन सिटीजन के लिए इरिस्पेक्टिव अब देर एज कोई भी उम्र के यहां पे इंडियन सिटीजन पार्टिसिपेट कर सकते हैं कॉंटेस्ट में पार्टिसिपेट करने की लांस डेट है 30 सप्टेब्बर तील 5 पीम इसे पहले आप इसमें अपने इंट्री समिट कर सकते हैं आपको फोटो देनी है जो की नेचर और वाइलाइफ से जुड़ी हो और वह भी स्टेट ऑफ के रला की एक पार्टिसिपेंट इसमें पांच इंट्री दे सकते हैं यानि आप फाइफ फोटो यहां पर समिट कर सकते हैं टेकनिकल यहां पर कुछ स्पेसिफिकेशन दी गई है यह आप यहां पर देख सकते हैं आपकी जो इंट्री है वह इसी के मताबिक होनी चाहिए रिजल्ट की बात करें तो 8 October 2020 तक winners announce कर दिये जाएंगे या तो email ID से या फिर आपको call करके आपको बता दिया जाएगा जो भी winner होंगे उन्हें inform कर दिया जाएगा और इसमें अगर prizes की बात करें तो इसमें तीन यहां पर prizes है 1st, 2nd, 3rd, 3rd, तीनों में ही cash prizes है 1st prize है 20,000, 2nd prize होगा जो 10 winners को यहां पर दिया जाएगा तो यहां पर इसकी यह सारी terms and conditions है जो एक बढ़ा करके आप इसके website पर पढ़ सकते हैं और इसमें participate कर सकते हैं website का direct link आपको description box में मिल जाता है साथ में आप यहां पर केडला forest department के website पर विजिट करके इसको देख सकते हैं यहां पर आपको register yourself का option मिल जाता है यह photographic contest के लिए मैं बता रही हूँ तो यहां पर photographic contest के page पर आपको register yourself का option मिल जाता है यहां पर एक form open होगा जो आपको fill करना होगा name, email id, mobile number देना होगा एक password यहां पर enter करना होगा state दालना होगा और उसको submit करना होगा apply करने का option आजाता है contest के लिए यहां पर जो भी आपसे details मांगे जाएंगे वहां पर आपको देख करके और अपनी enter submit कर देनी है उसके बाद अपनी आपकी जो application में वह को आप track भी कर सकते हैं उसकी status को तरीके से आप इस photography contest में participate कर सकते हैं अब next हम लोग यहां पर देखते हैं wildlife travel log writing contest तो यह contest भी केरला government के side से organize किया जा रहा है इसमें आप 30 September तक अपनी enter submit कर सकते हैं इसमें आपको एक form भरना पड़ेगा यह form आप देख सकते हैं यहां पर आपको अपनी फोटो देनी है साथ में अपनी यहां पर डिटेस देने है नेम जंडर एड्रेस और साथ में आपको एक ID पूफ यहां पर टैज करना होता है जो कि वोटर ID कार्ड आधार का ड्राइविंग लाइसिंस या कोई अधर ID कार्ड हो सकता है इसूट बाइ गवर्मेंट डिपार्टमेंट साथ में आपको अपना कांटेक्ट नंबर इमेल आइडी देना है अपना प्रोफेशन देना है और इसके बाद अपनी इंट्री यहां पर बताने हैं कितनी आप अगर इंग्लिश में यहें और मल्यालम में दे रहे तो मल्यालम में हो इसमें भी कोई भी Indian सजटीजन पांटिस्पेट कर सकते हैं इसमें भी कोई इंट्रीफी नहीं है इसमें गृत करने के लिए दिकाया, वpower मिष भेस, साइट पर अवलेबल है महां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं आपको इसको फिल करना है फिल करने के बाद अपनी इंट्री के साथ और इसके साथ अपनी आईडी काट के एक कोपी अटाच करके इमेल करनी है यहां पर इमेल आईडी दी गई है www.travellog20.com यह स्क्रीन पर आप देख सकते हैं इसकी इमेल आईडी इसी पर आपको अपने इंट्री को समिट करना है थीम की बात करें तो जो ट्रैवल लॉग है वो बेज़ होना चाहिए वार्स या वाइल्लाफ एडिया में कोई भी आप ट्रैवल करने गए हों इंसाइड दे स्टेट ऑफ करला उस पे एक पार्टिसिपेंट एक इंट्री ही समिट कर सकते हैं अगर आप दो अलग अलग लैंगवीज में यानी इंगलिश और लिजा अलग अलग करें तो आप द यहां पर फॉंट साइज दिया गया है 12 यहां से जाधा हैंड रिटेन यहां पर एकसेप्टेबल नहीं है टाइट होना चाहिए मिनिम्मूम 750 वर्ट का होना चाहिए और मैक्समुम 3000 वर्ट का हो सकता है आपकी ओरीजिनल होनी चाहिए यहां पर नहीं होनी चाहिए और से जो कि आप एक बड़ा देख लिए उसके बाद आप इस पर पार्टिसेपेट कर सकते हैं विनर सेलेक्शन की बाद करें तो इसकी जो रिजल्ट है वो एट ऑक्टोबर तक अनांस की जाएगी बाई टेलीफोन और इमेल प्राइजिस की बाद करें तो इसमें तीन प्राइज यहां पर जो कॉंटेस्ट है वो है शॉट्फिल्मेकिंग कांटेस्ट यहां वो ओपें है सभी इंडियन से लिए और इसमें आप पार्ट्स पेट कर सकते हैं 25 सेप्टेंबर तिल 5 पीम तक इसमें आपको यह जो रिजिस्टेशन फॉर्म है वो फिल करना है जैसे मैंने आपको पिछले वाले कॉंटेस्ट के लिए बताया था अपनी सारी डीटेल्स यहां पर आपको देनी है साथ में अप इसको आप नोट कर लें इसी अड्रेस पे आपको सेंड कर देना है before the last date थीम की बात करें तो नेचर और वाइड लाइफ इसकी थीम है इसी पे आपको एक शॉर्ट फिल्म बनानी है यह फिल्म भी स्टेट ऑफ करला में ही फिल्म होनी चाहिए लैंगविज की बात करें तो इसके साथ ही यहां पर कुछ टेकनिकल स्पेसिफिकेशन है तो इसको आप यहां पर फॉलो करके इसको देख लें यहां पर मैं इसको थोड़े स्किप कर रही हो लेकिन आप इससे पूरी तरीके से पढ़ ले और उसके बाद इसमें पार्टिसपेट करें रिजल्स की बात करें तो रिजल्स जो है वो 8 अक्टूबर तक यहां पर अनॉंस किये जाएंगे आपको इमेल आड़ी या टेलीफोन के बाद हमसे आपको बताया जाएगा इसके सा 10 स्टीफिकेट उफ डिकनिशन दिया जाएगा फ 1 स्टीफिकेट त अले दिया जाएगा 2 अधर बिनर्स को जो कि ौश्यों सनलीशन प्राइस होगा तो यह सारे यहाँ पे कुछ terms and conditions है जो आपको follow करने होंगे एक बार आकर करके आप इसको पहले और उसके बाद आप इसमें participate कर सकते हैं नेक्स जो यहाँ पे contest है वो है online quiz contest तो online quiz contest जो है वो open है सेर करला के higher secondary और college students के लिए इसमें participate करने के लिए आपको यह form फिल करना होगा और फिल करके इसको आपको email करना होगा यहाँ पे email address दिया गया है www.quiz2020attherateofgmail.com इसको फिल करके जब आप इसको send कीजिएगा email के आपकी registration complete हो जाएगी उसके बाद आपकी यहाँ पे quiz conduct की जाएगी इसमें register करने की last day 30 September till 5 p.m. है और जो contest है वो 3 October 2020 को conduct की जाएगी इसमें आपसे questions जो है वो पुछे जाएगे नेचर, wildlife and biodiversity conservation related तो इसी पे आपको तयारी करने है इसी से आपकी questions आएगे contest की बात करें तो यहाँ पे higher secondary के लिए अलग से और college student के लिए अलग से quiz यहाँ पे conduct की जाएगी अलग-अलग timing दी गई है 3 October को ही 7.30 से 8 p.m. तक higher secondary students की quiz होंगे और 8.30 से 9 p.m. तक college students की quiz होंगे यहाँ पे आपसे 25 questions पूछे जाएगे जो कि Google form में available होगी आपको link जो है वो 2nd October को ही भेज दिया जाएगा आपके registered email ID और mobile number पे पर उस link को आप open 3 October को ही कर पाईएगा यहाँ पे भी winners जो है वो 8 October को announce की जाएगे और यहाँ पे prizes की बात करें तो यहाँ पे cash prizes तो नहीं है लेकिन जितने भी students होंगे जो कि इसको full score से pass करेंगे इस quiz को उन्हें certificate of recognition दिया जाएगा तो यहाँ पे इसके terms and conditions है जो कि एक बढ़ा करके आप इसको पुरी तरीके से पढ़ ले उसके बाद आप इसमें participate कर ले अब next में चले तो इसका जो last contest है वो है wildlife poster design contest contest open है सारे इंडिन citizens के लिए इसमें आप 30 September तक lastly participate कर सकते हैं till 5 p.m अब भी आपको यह form फिल करना होता है फिल करके आपको अपनी ID की एक copy attach करनी है और साथ में अपने जो entry करने है और उसको आपको send करना है बाइ पोस्ट यहाँ पे इसकी address दी गई है अगर आप करला में रहते है तो आप जाकर खुदी और पहर जाते हैं तो आपको यहाँ पे पोस्ट कर सकते हैं एर अप इसे address पर इसपर आपको अपनी entry भेजनी है तो आपको तीन चीज भेजनी है, अपनी registration form, अपनी ID की एक copy भेजनी है और साथ में अपनी entry भेजनी है Theme की बात करें, अपनी poster को डिजाइन करना है एक participant maximum दो entry submit कर सकते हैं और उसके लिए आप A3 size का paper यूज़ कर सकते हैं orientation जो है वो landscape में होना चाहिए, landscape format में और इसके लिए आप water, poster, acrylic, color यूज़ कर सकते हैं Results जो है वो 8 October को announce के जाएंगे, जैसा कि हरे contest में है, email और telephone के माध्य हमसे आपको बता दिया जाएगा इसमें prizes की बात करें तो 3 cash prizes है, 1st, 2nd, 3rd, 1st prize is 7500, 2nd prize is 4500 और 3rd prize is 2500 का साथ में जितने भी ये 3 winner है, उन्हें certificate of recognition दिया जाएगा और जो certificate of merit है वो दिया जाएगा 5 winners को जो की consolation prizes होंगे तो यहाँ पर ये सारी इसके कुछ terms and conditions है, आपको यहाँ पर एक बार आकर के पढ़ लेना है और इसके बाद आप इसमें participate कर सकते हैं तो यह सारी चीज़े थी इस पूरे contest के बारे में इन 5 contest यहाँ पर आप अपने eligibility के अनुसार यहाँ पर participate कर सकते हैं पर आप इसको पूरी तरीके से इसके terms and conditions को पर ले इसके website पर जाकर करके registration form भी आपको इसके website पर ही मिल जाएगा इसका link आपको description box में मिल जाएगा that's it for this अगर आपको कोई query हो तो आप हमें comment box में पूछ सकते हैं साथ में अपने feedback भी दे सकते हैं वीडियो अच्छा लगा हो तो इससे like और share जरूर करें और ऐसी contest अबडेट पाने के लिए आप हमें YouTube के अलावा Telegram पे भी जाइन कर सकते हैं और follow कर सकते हैं Facebook और Instagram पे तो thank you so much and take care